आज हम बनाएंगे एकदम पतली पतली क्रिस्पी कुरकुरी जलेबियाँ जो मुंह में जाते ही घुल जाएगी, लेकिन ये इतनी छोटे साइज़ की और कुरकुरी बनाएंगे कि खा के दिल खुश हो जाएगा। और इनको बनाना बहुत आसान है, सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट लगते हैं jalebi बनाने में और सिर्फ पंद्रह मिनट में आराम से सौ से भी ज़्यादा जलेबियाँ बन जाती है सिर्फ एक कप मैदे से। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम jalebi की चाशनी बनाएंगे, तो उसके लिए एक पैन में डालेंगे तीन कटोरी चीनी। चीनी डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी पानी और इसको उबलने देंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए। हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी, बस हमें चिपचिपी चाशनी बनानी है। जो आधे तार की चाशनी होती है ना, वो बनानी है jalebi के लिए। इसमें हम डालेंगे एक पिंच सिट्रिक एसिड। आप इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं। इसको डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। सिट्रिक एसिड या नींबू का रस डालने से चाशनी वापस क्रिस्टलाइज नहीं होती और लिक्विड बनी रहती है। इसमें हम दो चार केसर की कलियाँ ऐड करेंगे जो बिल्कुल ऑप्शनल है। चाशनी को चेक कर लेते हैं, ये अच्छे से चिपचिपी चाशनी बन चुकी है, एक तार आ रहा है, तो हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसको साइड में रख देंगे और jalebi का Batter तैयार करेंगे। तो उसके लिए हम एक बाउल में डालेंगे लगभग एक कप मैदा भर के। इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप दही। दही थोड़ा खट्टा होगा तो जलेबियाँ ज़्यादा अच्छी बनेगी। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। आप बेकिंग पाउडर की जगह बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हैं, बस आपको एक चौथाई चम्मच डालना है उसको, बेकिंग पाउडर से आधा। अब हम इसमें डालेंगे एक पिंच ऑरेंज Food Colour, जिससे jalebi का अच्छा सा कलर आएगा। इन सब INGREDIENTS को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक Batter तैयार करेंगे। आपको अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोई भी लम्स नहीं रहे Batter में। लगभग एक से दो मिनट तक इसको अच्छे से फेंटना है ताकि इसमें थोड़ी एयर भी चली जाए। और Batter को ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना। jalebi का Batter हल्का सा गाढ़ा होता है तभी jalebi का सही शेप बनेगा। अगर आपकी jalebi का सही शेप नहीं बन रहा तो इसका मतलब Batter बहुत ज़्यादा पतला है। तो आप इसमें थोड़ा सा एक दो चम्मच मैदा वापस डाल के इसको गाढ़ा कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा पतला हो जाए तो। तो हमारी jalebi का Batter बिल्कुल तैयार है। इस कंसिस्टेंसी का Batter आपको तैयार करना है। अब हम एक प्लास्टिक बैग लेंगे जिसको हमने पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें हमारा jalebi का सारा Batter डाल देंगे। एकदम पतली पतली जलेबियाँ बनाने के लिए हम इसमें हल्का सा कट लगाएंगे। आप चाहे तो सॉस की बोतल से भी jalebi बना सकते हैं, लेकिन उससे थोड़ी सी मोटी बनेगी। प्लास्टिक बैग से एकदम पतली पतली जलेबियाँ बनेगी। तो हम सारा Batter इसमें डाल लेंगे और इसको रबड़ बैंड से अच्छे से पैक कर देंगे।
अब हम jalebi को फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने एक frying पैन लिया है जिसमें मैंने अच्छे से घी डाल दिया है। इसको फुल भरना है। आप चाहे तो frying पैन की जगह कढ़ाई में भी jalebi को बना सकते हैं। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि कढ़ाई में जो है वो घी बहुत कम डालना है। जितना frying पैन में घी का लेवल है उतना ही कढ़ाई में भी रखना है, क्योंकि अगर घी बहुत ज़्यादा होगा तो jalebi को शेप बिल्कुल नहीं बनेगा। हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और घी को भी मीडियम हॉट ही रखना है, ना ज़्यादा लो ना ज़्यादा हाई, क्योंकि jalebi हम बहुत पतली बना रहे हैं तो अगर फ्लेम ज़्यादा होगी तो ये बहुत जल्दी जलना स्टार्ट हो जाएगी। हो सकता है स्टार्टिंग में आपसे jalebi का शेप सही नहीं बने, लेकिन दो चार बनाने के बाद वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, क्योंकि हम हलवाई तो है नहीं, रोज़ jalebi नहीं बनाते, इसलिए स्टार्टिंग में थोड़ा शेप गंदा ही बनेगा। frying पैन में जितनी जगह है उतनी सब जगह हम jalebi अच्छे से भर देंगे। अगर आपका Batter बहुत ज़्यादा पतला होगा तो भी jalebi का शेप अच्छा नहीं बनेगा, तो आप उसमें एक चम्मच मैदा मिला के उसको गाढ़ा कर सकते हैं। तो हमने सारी जलेबियों को बना लिया है। अब हम इनको फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। jalebi को फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, लगभग दो से तीन मिनट में ये मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई हो जाती है। आपको इनको बिल्कुल कुरकुरी होने तक फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन नहीं हो जाए। धीरे धीरे हल्के हाथ से हम जलेबियों को पलट देंगे। जलेबियाँ जैसे ही फ्राई होगी थोड़ी सी श्रिंक हो जाएगी और इनको बिल्कुल सुनहरी होने तक हम पकाएंगे और उसके बाद इनको डायरेक्ट चाशनी में डालेंगे। जब आप जलेबियाँ बनाएं तो आपको चाशनी को एक बार वापस हल्के से गर्म करना है। तो हमारी jalebi बिल्कुल गोल्डन और क्रिस्पी हो गई है। अब हम इसको घी में से निकाल के चाशनी में डाल देंगे। एकदम गरम गरम जलेबियों को ही चाशनी में डालना है। चाशनी बिल्कुल गुनगुनी गर्म होनी चाहिए, ठंडी चाशनी में jalebi को नहीं डालना है। चाशनी में डाल के लगभग चार से पाँच मिनट तक हमें jalebi को अच्छे से सोक होना है। चार पाँच मिनट में ही वो अच्छे से सॉफ्ट होगी और एकदम क्रिस्पी और अंदर तक रसीली हो जाएगी। तो हम इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे चाशनी में डाल के और उसके बाद इसको बाहर निकालेंगे। बहुत सारी जलेबियों को एक साथ नहीं डालना है, थोड़ी थोड़ी करके हम चाशनी में डिप करेंगे जलेबियों को। जलेबियों को तीन चार मिनट हो चुके हैं चाशनी में, अच्छे से सोक हो चुकी है। अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। इनका सारा रस अच्छे से टपकने देंगे, नहीं तो ये बाद में क्रिस्पी नहीं रहेगी। ऐसे ही करके हम सारी जलेबियों को बना के चाशनी में डिप कर लेंगे। तो हमारी जलेबियाँ बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये पतली पतली जलेबियों की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।